दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस सैनिक समाचार चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे पेंशनर्स के लिए दोस्तों एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करेंगे, जहां पे Sparsh ने पेंशनर्स को जो है एक इंपॉर्टेंट अपडेट दिया है। और इसमें जो है दोस्तों, जो पेंशन रुकने का खतरा था सबसे बड़ा जो है दिसंबर में, <clears throat> वो दोस्तों अब एक तरीके से राहत मिल गई है, क्योंकि अभी Sparsh में बहुत सारे इश्यूज चल रहे थे, कई सारे टेक्निकल ग्लिच चल रही थी। तो उसी को देखते हुए दोस्तों अब Sparsh ने जो है अपना जो है नया नोटिफिकेशन, नया अलर्ट निकाला है। और दोस्तों इस अलर्ट में जो है आप अगर वेबसाइट पे जाते हैं इनकी, तो इसमें सबसे पहले यही अलर्ट आ रहा है कि annual identification for pensioners due in month of November 2023, जिनका कि नवंबर 2023 में ड्यू था और जिनका सबसे बड़ा खतरा था कि उनका इस बारी जो है पेंशन रोक दी जाएगी, उनका लाइफ सर्टिफिकेट इकतीस बारह तक नहीं जमा हुआ, उनके लिए दोस्तों एक बहुत राहत की खबर है। और अब क्लियर कट कर दिया गया है कि annual identification for pensioners due in month of November 2023 अब जो है इसको एक्सटेंड कर दिया गया है दोस्तों। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप था, ये ज़रूरी था क्योंकि बहुत ज़्यादा इश्यूज आ रहे थे पेंशनर्स को उनका अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा कराने में, और Sparsh भी इस बात को समझता है, इसलिए दोस्तों उन्होंने अब इसको जो है बढ़ा के जनवरी 2024 कर दिया है। और उन्होंने फिर से एक बार बोला है कि please submit your life certificate to ensure continuation of pension after January. तो दोस्तों अब आपको बहुत लंबा टाइम मिल चुका है। एक तरीके से अगर हम आज की बात करें तो आज 22 तारीख है, तो 22 से लेकर दोस्तों 31 जनवरी 2024 तक का आपको टाइम मिल गया है और तब तक आप दोस्तों जो है अपना लाइफ सर्टिफिकेट जो है आराम से जमा करा कर सकते हैं। तो दोस्तों एक अच्छी खबर है सभी पेंशनर्स के लिए। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं इक्वल MSP। आप जानते हैं इक्वल MSP का मामला अब लटक चुका है। अब ये जो है नेक्स्ट हियरिंग मिली है हमें। इस बार पूरी उम्मीद थी कि इक्वल MSP पे केस रिजॉल्व हो जाएगा, क्योंकि फाइनल हियरिंग थी और इसमें सिर्फ और सिर्फ सरकार की तरफ से दलील देनी थी, तो वो अब फरवरी 6 2024 को चला गया है। और <clears throat> अब हमें दोस्तों तब तक वेट करना पड़ेगा। इसके बाद दोस्तों अभी बहुत सारे जो है अन्य जो है सोशल मीडिया में जो है इसकी चर्चा तेज़ हो गई है कि MSP को किस तरीके से लागू किया जाए। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं अपडेट की, जिसमें कि MACP जो है, जो कि PCDA के सर्कुलर 568 है, अब इस पे जो है MACP जो है का एरियर अब धड़ाधड़ मिलना शुरू हो गया है दोस्तों। और उसके पीछे रीज़न यही है कि अब जो है CP ग्राम एक्टिवेट हुआ है और CP ग्राम ने जो है बैंक को निर्देश दे दिया है कि जिन जिन लोगों के जो है M S M S C P के लिए एलिजिबल है, उन लोगों को जो है जल्दी से जल्दी एरियर मिलना चाहिए। अभी तक दोस्तों जो भी संघर्ष, जो भी स्ट्रगल चल रहा था, वो पेंशनर्स के अपने लेवल पे चल रहा था। लेकिन दोस्तों इस ऑर्डर के बाद से जो है अब बैंक भी जो है प्रोएक्टिवली आपके जो है केसेस को जल्द से जल्द जो है इसका वो करेंगे। जैसे कि Sparsh में जो है नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट चाहिए, अगर आपको एरियर चाहिए तो वो सब काम भी जो है जल्दी जल्दी मिलेगा, क्योंकि अब ये प्रोसेस में आ गया है कि जिन लोगों को जो भी MACP के लिए एलिजिबल है उनको MACP का लाभ ज़रूर मिलना चाहिए। तो दोस्तों अभी बहुत सारे पेंशनर्स को जो है इसका एरियर उनके अकाउंट में आ रहा है। <clears throat> बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट अपडेट की, जहाँ पे अभी पूर्व सैनिकों के लिए जो जॉब्स अपॉर्चुनिटी होती है वो अभी एक बार फिर से जो है जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करते हैं। और ये जो है जे और एन के लिए कुछ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ निकली हुई हैं, जिसमें कि जो है डिफेंस प्रोडक्शन कंपनी है, उसमें जो है 45 साल तक के जो है रिटायर्ड जे चाहिए और उनमें जो है उनको छः लाख का पैकेज दिया जाएगा। सिक्योरिटी सुपरवाइज़र की जॉब निकली हुई है, उसमें भी रिटायर्ड जे चाहिए होंगे और उनको भी जो है पाँच लाख का, और ये जो आपको हिमाचल में है, दूसरा जो है अमेठी में है। और हम गेट कीपर की बात करें उसमें भी अट्ठाईस वैकेंसी है और इसमें जो है एज लिमिट जो है पचपन साल का है। तो दोस्तों भी ये भी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जहाँ पे <clears throat> benefit मिल सकता है। और एक जो है पंजाब में है दो वैकेंसीज रिटायर्ड जे के लिए, और यहाँ पे जो है 4.20 जो है का पैकेज है। तो दोस्तों ये अलग अलग जगह पे जो है मिले हुए हैं और ये वैकेंसीज़ है जहाँ पे आप जो है इसमें अप्लाई करके जो है आप अच्छी जॉब पा सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं जो MSP और जो नोशनल मैक्सिमम का जो अभी केस चल रहा है, जो कि ऑलरेडी सरकार की तरफ से पारित कर दिया गया था, तो दोस्तों उसके ऊपर एक बार फिर से कार्रवाई तेज़ हो चुकी है। तो दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जिन पर जो है जल्द से जल्द जो है स्टेप उठाए जा रहे हैं, जिससे कि जो है पूर्व सैनिकों के जो, क्योंकि इसमें कोर्ट का आदेश आ चुका था नोशनल मैक्सिमम के लिए, तो उस पर जो है अब एक बार फिर से कार्रवाई तेज़ हो गई है कि उसको जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट कराया जा सके। दोस्तों ये थे आज के इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए। इक्वल MSP को लेकर Sparsh की तरफ से जो अपडेट है, जहाँ पे अब पेंशनर्स की पेंशन जो है नहीं रुकेगी और एक बार फिर से दोस्तों इसको जो है एक महीने के और जो है एक्सटेंशन मिल गया है तो अभी आप जनवरी 2024 तक करा सकते हैं। MACP पे दोस्तों जो कि एक बार फिर से जो है सीपी ग्राम के निर्देश के बाद से जो है काफ़ी ज़्यादा एक्टिवेट हो गए और MACP पे लाभ मिलना शुरू हो गया एरियर बहुत लोगों के अकाउंट में आने शुरू हो गया। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.